हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल सागर स्टेडी गुरूप और आज मैं कक्छा 11 वी का बायलोजी का कॉस्चन पेपर लेकर आ रहा हूँ जिसमें हम प्रिशन एक से प्रिशन चार तक के कॉस्चन आंसर को देखेंगे तो आईए हम देखते हमारा पहला कॉस्चन है सही विकल्प चुनकल लिखिए तो इसमें पहले का अंसर C है, सेकेंड का अंसर B है, थर्ट का अंसर D है, फूर्थ का अंसर B है और फिप्त का अंसर A है, तो आप यहां से इसका स्क्रीन सॉट लेकर इसे लिख सकते हैं फिर इसके बाद है, सेकेंड कॉस्चन रिक्तिस्तानों की पूर्ती कीजिए, तो इसके पहले का अंसर होगा, गिल्स या गल्पडों और second का अंसर होगा स्थंबी है, third का अंसर होगा nitrogen, और fourth का अंसर होगा glycol, leesis और fifth का अंसर होगा oxygen, युक्त, फिर इसके बाद है सही जोडी बनाएए, तो इसमें पहली पहला सही जोडी है हमारी जो वो है, dendron, तो इसका अंसर होगा neuron, और second है पुस्पिक्रम का प्रकार तो यह होगा हमारा रैसमॉस और तीसरा है मेटाफेज तो इसका अंसर होगा एक्वेटर पर गुनसूत्र फिर इसके बाद है फूर्थ किलोरोफिल तो इसका अंसर होगा प्रकासिय अभी किरिया और इसके बाद है अमोनिया उस्सरजन तो इस का आंसर होगा बक्नली का तो आप इसको लिख सकते हैं फिर इसके बाद है एक सब्द या एक बाके मुत्तर दीजिए तो इसका पहला कॉस्चन का आंसर होगा सिलेजी नेला और सेकेंड का आंसर होगा प्रोटीन एवं कैलसियम और थर्ड का आंसर होगा डी आक्सी राइबोज एवं राइबोज नूकलिक एसिट और फूर्थ का आंसर होगा मक्का, गन्ना और फिप्त का आंसर होगा तंत्रिका, पिर्णाली थैंक्स पर वाचिंग, लाइक, सेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माइ यूटूब चैनल और इसका सेकेंड पार्ट हम बहुत ही जल्द आपके लिए लेकर आएंगे